नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं फिर से आपका हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों, गाड़ियों से संबंधित वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। आज के वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं Mahindra Thar versus Thar Roxx के बारे में, मतलब कि दोस्तों Thar three door versus Thar five door के बारे में। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे दोनों ही गाड़ियों के टॉप इंजन के बारे में। तो यहाँ पर दोनों ही थार में सबसे बड़े इंजन की बात की जाए तो वो मिलता है 2.2 लीटर का डीजल इंजन, यानी कि दोस्तों बाईस सीसी का डीजल इंजन दोनों ही गाड़ियों में मिलता है। और यही इंजन थ्री डोर थार में 150 bhp और 300 एनएम टॉर्क पावर प्रोड्यूस करता है। और वहीं पर thar roxx में यह इंजन एक सौ बहत्तर bhp और 370 एनएम टॉर्क पावर प्रोड्यूस करता है, जो कि थार थ्री डोर से थोड़ी ज्यादा है। गाड़ियों में गियर बॉक्स की दोस्तों यदि बात की जाए तो दोनों में सिमिलर मिलता है। सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों के ऑप्शन आपको दोनों ही गाड़ियों में देखने को मिलेंगे। गाड़ियों के बूट स्पेस यानी कि दोस्तों सामान रखने की जगह की बात की जाए तो थार थ्री डोर में आपको 600 लीटर्स का बूट स्पेस मिलता था, लेकिन thar roxx में आपको छह लीटर्स का बूट स्पेस मिलता है, जो कि थार थ्री डोर से थोड़ा ज्यादा है। अब हम बात करेंगे दोस्तों दोनों ही गाड़ियों के फ्यूल टाइप के बारे में। तो दोस्तों दोनों ही गाड़ियों में आपको पेट्रोल एंड डीजल दोनों के ऑप्शन मिलते हैं। और गाड़ियों के माइलेज की यदि बात की जाए, थार थ्री डोर का माइलेज 14 से लेकर 17 किलोमीटर पर लीटर का रहता है। वहीं पर thar roxx का माइलेज 12 से लेकर 15 किलोमीटर पर लीटर का रहता है। गाड़ियों के ड्राइव ट्रेन की दोस्तों यदि बात की जाए तो दोनों ही गाड़ियां आपको फोर बाय फोर भी मिलती है और रियल व्हील ड्राइव भी मिलती है। अब बात करते हैं दोस्तों दोनों ही गाड़ियों की टॉप स्पीड के बारे में। महिंद्रा थार थ्री डोर की टॉप स्पीड 155 किलोमीटर पर हावर की रहती है और वहीं पर thar roxx की टॉप स्पीड एक सौ पैंसठ किलोमीटर पर हावर की रहती है। और जीरो टू हंड्रेड जाने में थ्री डोर थार पंद्रह सेकंड का वक्त लेती है, वहीं पर thar roxx zero to hundred जाने में सिर्फ तेरह सेकंड का वक्त लेती है। अब हम बात करेंगे दोस्तों गाड़ियों में सेफ्टी के तौर पर कितने कितने एयरबैग्स मिलते हैं। तो थार थ्री डोर में सिर्फ आपको दो एयरबैग्स मिलते हैं, लेकिन thar roxx में आपको छह एयरबैग्स मिलते हैं, यानी कि दोस्तों सेफ्टी thar roxx में ज्यादा है। गाड़ियों के वजन की दोस्तों यदि बात की जाए, थार थ्री डोर का वजन सत्रह सौ पिचासी किलोग्राम का रहता है, वहीं पर थार फाइव डोर का वजन सत्रह सौ नब्बे किलोग्राम का रहता है। आखिर में दोस्तों हम बात करेंगे दोनों ही गाड़ियों के टॉप मॉडल की प्राइस के बारे में। महिंद्रा थार थ्री डोर के टॉप मॉडल की प्राइस की दोस्तों यदि बात की जाए तो वो रहेगी सत्रह पॉइंट सात लाख रुपए। और वहीं पर thar roxx मतलब कि दोस्तों महिंद्रा थार फाइव डोर के टॉप मॉडल की प्राइस रहेगी बाईस पॉइंट उनपचास लाख रुपए, जो कि थ्री डोर से थोड़ी ज्यादा महंगी है, लेकिन दोस्तों बहुत ही बढ़िया है। एनीवेज दोस्तों हम आपको पूछते हैं कि आपको थ्री डोर पसंद है या फाइव डोर पसंद है, कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।